आज हम जानेंगे सामनस्य सूक्त में क्या है और सामनस्य सूक्त का सार कैसे लिखा जाता है। तो ठीक है, सामना किसी भी सार लिखने अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। किसी चीज़ का सार लिखने के लिए सबसे पहले उसकी भूमिका लिखो, सामनस्य क्या है। तो चलिए देख लेते हैं सामनस्य सूक्त में क्या बताया गया, उसके बाद सार में उसके क्या बताया गया। तो ठीक है, चलो वैदिक मार्ग में अथर्ववेद का अपना अद्वितीय महत्व है। यद्यपि त्रयी या वेद त्रय में इसकी गणना न होने के कारण बहुत से विद्वान इस काल की दृष्टि से अंतिम वेद मानते हैं। तथापि वेद वे ही विद्वान इन बात का इनकार नहीं कर सकते कि वेद में बहुत से अंग समन्वय ऋग्वेद से भी पूर्व के हैं। इसका आधार उन विद्वानों के मतानुसार इनमें लक्षित मानव की अधीम जादू टोने आदि की प्रवृत्तियाँ, इसमें कोई संदेह नहीं है कि उस तथाकथित जादू टोने के मंत्र में प्रमुख रूप से अथर्ववेद कौशिक सूत्र की विस्तृत कर्मकांड आधारित है। एक कर्मकांड पर आधारित है, परंतु ऐसा प्रतीत होता है कि वैज्ञानिक परीक्षण एवं सूक्ष्म निरीक्षण के द्वारा उनमें से अधिकांश मंत्रों में संबंध या तो यजुर्वेद प्रभृति विद्याओं से या आत्मविद्या से स्थापित होता है। ब्रह्मा विद्या के आधार पर ही उसे ब्रह्मवेद की संज्ञा दी जाती है। ब्रह्म पुरोहित से इनका संबंध माना जाता है। पुरोहित से इनका संबंध के लिए सब वेदों का ज्ञान होना आवश्यक है। तो देखो ये सारी चीज़ें हैं कि क्या किसमें क्या बताया गया है क्या नहीं, तो इसे आप इम्पोर्टेंट तौर पे लिखना जरूर, अगर कहीं आप लिख रहे हैं तो इसे आप लिख सकते हैं। देखो इसमें जो होता है कि ऐसे पुरोहित से संबंध बताया गया है, संज्ञा की दी जाती है, पुरोहित से इनका संबंध माना जाता है, इसके लिए सब वेदों का ज्ञान होना आवश्यक है। तो ये आप सारी चीज़ें जो हैं इनको छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखिए, तो आप अपने अनुसार इसको बना के भी लिख सकते हैं। <clears throat> तो हाँ, तो इसको बना के आप लिख सकते हैं बाकायदा। और जो आगे का जो चीज़ें हैं वो आप देख सकते हैं, जो मैंने लिखा कि सामान्यतया अथर्ववेद को विविध संकलन कहा जाता है। अथर्ववेद की दो प्रमुख संहिताएं उपलब्ध हैं, सैनक संहिता एवं पिप्पलाद संहिता। ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जाता है, सैनक संहिता और पिप्पलाद संहिता अथर्ववेद का, ठीक है। इनमें से सुलभता के कारण सैनिक संहिता के अधिक प्रचलित रहा है। पिप्पलाद संहिता की उपलब्धि कुछ समय पूर्व ही हुई। अथर्ववेद में भी अन्य दो वेदों का समान ऋग्वेद के अनेक मंत्र समाविष्ट हैं। कुछ बीस कांडों में विभाजित इस वेद के अनेक सूक्त आध्यात्मिक ज्ञान से उत्कृष्ट उदाहरण है। इस सूक्त के सभी जनों में समभाव तथा परस्पर सौहार्द की भावना व्यक्त की गई है। यह अभिलाषा प्रकट की गई है कि परिवार के सभी संबंधित प्रेम पूर्वक मिलजुल कर रहें, क्योंकि समाज में मुख्य परिवार ही है। समाज का मुख्य जो है वो परिवार है। सब कुछ एक दूसरे के, इसमें परिवार के बारे में बताया गया कि परिवार कैसा रहता है, मधुर वाणी से बोले और सब सबके मन एक समान हो, उनमें एक दूसरे के प्रति पूर्व सहानुभूति हो। यह सामनस्य प्रत्येक काल में रहे जिनमें समाज में कलह न हो और सब कार्य सुचारू रूप से चलते रहें। फलतः जो सारी चीज़ें बताई गई हैं सुचारू रूप से घर कैसा होता है वो इसमें बताया गया, सौहार्द स्नेह पूर्वक रहता है, वो सारी चीज़ें बताई गई। तो जो सार होता है, चलो सार देख लेते हैं, सामनस्य सूक्त का सार। इसमें क्या बताया गया, तो सामनस्य चीज़ें हैं सामनस्य के बारे में, उसमें क्या बताया गया था कि वेदों के क्षेत्र में, में सीमित नहीं है। जहाँ वेदों का ज्ञान, उपासना, कर्मकांड आदि का वर्णन है, वही वेदों में से समाज और संस्कृत का विशेष रूप से चिंतन किया जाता है। जहाँ ज़ाहिर सी बात है वेदों में समाज संस्कृत का चिंतन किया जाता है। संस्कृत की रक्षा के लिए समाज का सशक्त होना अनिवार्य है। यह कार्य पारिवारिक स्तर से ही प्रारंभ हो जाता है, पारिवारिक स्तर से ही प्रारंभ हो जाता है। समाज की समानता है क्योंकि परिवार समाज की इकाई है। परिवार के आपसी मेल और संगठन में ही एक उत्तम समाज का निर्माण होता है। समाज का अर्थ है मनुष्य एक होकर रहते हों तथा एक दूसरे का सहयोग करते हों। जीवन यापन करने का वही समाज है जितना अधिक परम परस्पर सहयोग तथा वैचारिक समानता होगी, समाज उतना ही सशक्त एवं उन्नत होगा। समाज की प्रमुख स्तंभ है पति और पत्नी, अर्थात पति पत्नी जब मिलते हैं तभी एक समाज का निर्माण होता है और आगे उनकी पीढ़ी चलती है तथा परिवार के समाज की नींव इन्हीं पर टिकी होती है। ज़ाहिर सी बात है जब दो लोग हैं तो नींव जैसे एक रथ के चलाने के लिए दो पहियों की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार परिवार के संचालन के लिए पति पत्नी की आवश्यकता होती है। सामनस्य, पारंपरिक सहयोग, वैचारिक समस्या, आदर अत्यंत आवश्यक है। तो एक परिवार को चलाने के लिए क्या क्या चीज़ें जरूरी होती है वो सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, ठीक है। हाँ, जिससे यह प्रतीत होता है कि पति पत्नी आपस में विभिन्न सामनस्य सूक्त के ऋषि अथर्वा और इसके चंद्रमा और इसमें चंद्रमा और सामनस्य देवता की उपासना है। अथर्ववेद का सामनस्य सूक्त सामनस्य शिष्टाचार एवं जीवन के मूल सिद्धांतों की ओर संकेत करता है जो किसी रूप से परिवार से जुड़े हैं। जब परिवार से जुड़े होते सारी चीज़ें उसके ओर ये इंगित करता है। ये जो सूक्त है, इस सूक्त का माता पिता व पुत्र, भाई बहन तथा पति पत्नी के संभाव तथा परस्पर सौहार्द की भावना व्यक्त की गई है। अर्थात इसमें यह कामना की गई है कि किसी यदि किसी मनुष्य का परिवार झगड़े से व्यति से व्यथित हो जाता तो उसका प्रभाव अवश्य ही उसके संबंध अन्य व्यक्तियों पर पड़ता है। वह वह अनायास ही समाज के वातावरण को प्रभावित करता है। यह गृहिणी से ही बनता है, इससे बिना घर नहीं का कल्याण करने वाली होती है। इस सूक्त में सर्वप्रथम पारंपरिक हित चिंतन तथा पारंपरिक सौहार्द की कामना की गई है। तो सहृदय हृदय की समानता और मन, देखो मन के बारे में भी इसके बताया गया है उस सूक्त में, इसमें प्रसंग में क्या है क्या नहीं क्या न। इसमें एक नवजात बछड़े से जिस तरह माँ अपने प्यार करती है उसी तरह एक नवजात बछड़े के साथ गौ पूर्णतः रूपी होती है। बछड़े के तनिक सा कष्ट सा मानो उसका एक अपना कष्ट होता है, जैसे कि आपकी आपको कष्ट होता है तो आपको माँ को लगता है कि यार मानो कि ये उसका कष्ट है, आ, लगता है, क्योंकि माँ हमेशा चाहती है कि बच्चे हमारे उतरे। समाज में एक संभावना का आधार परिवार है। परिवार को जो है संभावना का आधार है कि जो आगे आने वाली पीढ़ी को सुधार सकता है। यह एक समाज का निर्माण ही जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। स्नेहपूर्वक सारे रहते हैं, प्रथम चरण में यही सारी चीज़ें बताई गई। इसी इस प्रकार जिस घर में पति और पत्नी के मधुर संबंध नहीं होता, उसमें बताया गया कि जिस तरह पति पत्नी अगर मधुर संबंध नहीं होता तो अधिकतर लड़ाई का कारण बनता रहता है सभी चीज़ों में। हाँ तो देखिए इसमें लिखा गया सीधे सीधे इस प्रकार का घर में पति पत्नी का मधुर संबंध नहीं होता तो वह समाज के भी इसका लक्षित हो <clears throat> करता है। भाई बहन का स्नेह परिवार दृढ़ता, देखो भाई बहन का जो प्यार होता है वो परिवार की दृढ़ता बनता है और दृढ़ता के लिए आधार का कार्य बनता है, ठीक है। परिणाम स्वरूप एक साथ साथ चलते हुए सामंजस्य नियमों का पालन करते हुए मधुर एवं सभ्य वाली बोल बोलते हुए समाज की उन्नति तथा सामंजस्य की ओर ले जाता है। मनुष्य यदि परस्पर झगड़े हैं, देखो जहाँ झगड़े होते हैं वहाँ दिक्कत होती है, जाहिर सी बात है, अगर कहीं आप झगड़े करेंगे तो दिक्कत होगी। तो सबको देखो अधिकतर चीज़ें जो इनमें प्राप्त द्रव्यों को पुरुष सुख कर भोग करते हैं, भावना से आनंद करते हैं। देखो सभी को ना मिलकर रहना चाहिए भाई। देखो मिलकर साथ साथ कार्य करना करने का सुंदर उदाहरण इस मंत्र में प्रस्तुत किया गया। जितने भी इसमें मंत्र है कि सामंजस्य मतलब कि समाज में रहने वाले जो सारी चीज़ें हैं वही बताया गया है कि आप किस तरह से रह रहे हैं किस तरह से नहीं। इसका स्वार्थ छोड़कर केवल उद्देश्य अपने सम्मुख रखकर कार्य करना चाहिए, तभी कठिन से कठिन कार्य भी सरल हो जाता है। राष्ट्र की उन्नति के लिए यह उन्नत आवश्यक है। साथ साथ पीना, उठना, बैठना हार्दिक संबंध का ही आधार होता है। प्रायः निकटता प्रकट करने के लिए साथ बैठकर खाना पीना होता है। इसी प्रकार एक प्रकार से विचारों के व्यक्ति विविध वृत्ति और रुचियाँ होने पर भी अग्नि अग्नि की सपर्या अर्थात ईश्वर की पूजा में एक साथ मिल जाते हैं। ठीक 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 वैसे ही जैसे विविध दिशाओं में निकली हुई पहिए की अराएँ। हाँ जैसे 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 परिवार का मुख्य इसमें बताया गया है कि देखिए जैसे एक पहिया होता है, उसमें एक जो बीच में केंद्र होता है वहाँ से सारी चीज़ें जुड़ी होती हैं। अगर वो चीज़ नहीं रहेगा तो क्या होगा, पहिया नहीं चलेगा और उसे जोड़ा नहीं जा सकता। उसी तरह बताया गया है कि आप परिवार के जो मुख्य बिंदु होते हैं, परिवार, माता पिता, भाई बहन, उन सबको एक साथ रहना, साथ साथ चलने कार्य करने से सारी चीज़ें जो अमरत्व या देखो किसी चीज़ की प्राप्ति के लिए परिवार का बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सामने जो है देखो इसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं। एक दूसरे के विचारों का सम्मान करना हर मनुष्य का नैतिक कर्तव्य है। देशभक्त, देश के उद्देश्य में लगे हुए जनों का मनोभाव शुद्ध होगा तो निश्चित ही समाज में सुधार होगा, तभी समाज प्रकृति की ओर बढ़ेगा और साम उन्नत के राष्ट्र की उन्नति का प्रथम सोपान है। तो ये तो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आप देख सकते हैं। देखो अगर ये ऐसी चीज़ होती है ना, अगर आप जैसे समाज के बारे में बताएं तो अपने से भी लिख सकते हैं सामने। Thank you, thank you so much.